आप सभी का स्वागत है Ravizone Farming Leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो किसान साथियों, आज आए हैं हम राजस्थान jhunjhunu chirawa और वहाँ मिलेंगे हम Poonia agro tech के मालिक से और देखेंगे कुछ अपने किसान साथियों के लिए कृषि यंत्र। तो चलिए देखते हैं। भुला दे डर, भुला दे डर, कुछ अलग कर, कुछ अलग कर। किसान साथियों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। सर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में।
धन्यवाद सर आपका बहुत बहुत, और आपके सारे व्यूवर्स जो हैं, आपके सब्सक्राइबर हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो हमें देखते रहते हैं आपके साथ में।
तो आप अपना थोड़ा सा उन्हें परिचय दें अपना और अपनी कंपनी का।
सर मेरी कंपनी राजस्थान में jhunjhunu ज़िले में है, Poonia agro tech हमारी कंपनी का नाम है और हम किसानों से संबंधित कृषि यंत्र जो है उनकी ऑनलाइन हम सेल करते हैं और लोकल काउंटर भी है हमारा। ऑनलाइन हम पूरे भारत देश के प्रत्येक कोने में सुविधा देते हैं, कस्टमर को हमारे प्रोडक्ट्स भेजते हैं।
तो आज आप किसानों को कौन से यंत्र के बारे में जानकारी देना चाह रहे हैं?
आज सर मैं आपको दिखाने वाला हूँ स्टील कंपनी का 7 HP का Power weeder.
जी।
ये जो Power weeder है, मार्केट में खूब सारे Power weeder आ रहे हैं। कोई कह रहा है ये फलाना कंपनी है, धीकड़ा कंपनी है।
बिल्कुल।
जब गूगल आज के दिन क्या है कि किसान भी गूगल करने लग गया है और हाँ कि क्या रेट है, क्या कंपनी है, क्या स्थिति है।
बिल्कुल बिल्कुल, आदमी चेक करता है कि रेटिंग क्या है, किस कंपनी की क्या रेटिंग है। बिल्कुल।
तो हम लोग आज लेके आए स्टील कंपनी का, जो जर्मनी की कंपनी है, और स्टील कंपनी का Power weeder लेके आए, जिसकी अब हम मैं ये आपको बताता हूँ Power weeder में क्या है कि हमारे पास स्टील कंपनी के 2 HP, 5 HP, 7 HP अलग अलग Power weeder 9 HP तक के।
हम्म। जी।
मैं जो आपको प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ ये 7 HP का Power weeder है।
जी।
ये आपके फसलों के बीच में, ये जो आजकल बागवानी है, बागवानी के लिए जो पेड़ पौधे हैं उनके साइड में गुड़ाई के काम में आता है। उसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे अटैचमेंट लग सकते हैं, जैसे पावर स्प्रेयर है, पीछे पीटीओ सॉफ्ट है, तो आप इसका छोटा ट्रैक्टर बोल सकते हैं एक तरीके से, जो कि जो ट्रैक्टर काम करता है वैसे ये सारे काम करता है।
जी। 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 तो अगर हम इसकी स्टार्टिंग की बात करें तो स्टार्टिंग का जो प्रोसीजर है वो इसमें क्या है?
सर स्टार्टिंग का प्रोसीजर ऐसे है कि ये ऑन ऑफ का बटन है, इसको आपको ऑन करना है।
जी।
उसके बाद में आगे रस्सी लगी हुई है, उस रस्सी को आप जब खींचोगे, जैसे टेम्पो स्टार्ट करते हैं उस तरीके से, आप जब रस्सी को, ये जो रस्सी लगी हुई है इसको खींचोगे इस तरीके से, तो ये स्टार्ट होगा।
जी। हम्म। जी।
यहीं से इसको ऑफ भी करना है। अगर चला रहे हो आप, चलाने के बाद में आपके हाथ में है और आपको बंद करना है, तो ये, ये बटन से आप इसको बंद कर सकते हो। दूसरी चीज़ ये है कि सर इसके अंदर ये जो है पेट्रोल से चलने वाला है, ये यहाँ पे इसका पेट्रोल टैंक है।
अच्छा।
इस पेट्रोल टैंक को 3 लीटर का पेट्रोल टैंक है, इसके अंदर आप पेट्रोल डालोगे। पेट्रोल डालने के बाद में आपको इसके अंदर गियर ऑयल डलता है, दो पॉइंट दो लीटर गियर ऑयल डलेगा।
हाँ, वो तो इंजन की सेफ्टी के लिए, गियर गियर की सेफ्टी के लिए।
हाँ, गियर के लिए, वो गियर गियर की सेफ्टी के लिए। इसके अलावा इसके अंदर जो है दस डब्ल्यू तीस या बीस डब्ल्यू चालीस फोर स्ट्रोक का इंजन ऑयल आता है, सात सौ एम एल।
अच्छा, इंजन सात सौ एम
हाँ, इंजन में सात सौ एम एल इंजन ऑयल डलेगा। अब इसको इंजन ऑयल को आप बीस पच्चीस तीस घंटे काम जब आपकी मशीन करती है तो वैसे तो कंपनी का कहना है कि आप दस घंटे जब इसको रेगुलर चला लो, चाहे वो दस घंटे आप दो दिन में चलाओ, पाँच दिन में चलाओ, गियर ऑयल ये इंजन ऑयल निकालो और दूसरा इंजन ऑयल डालो।
जी।
ये आप घर पे ही कर सकते हो, आसान सी प्रक्रिया है। इसका इंजन ऑयल निकाला और दूसरा आप डाल दो सात सौ एम एल।
अब पुनिया जी सवाल ये उठता है कि जैसे आपने कहा कि ये जो इसमें फ्यूल टैंक है तीन लीटर का है, तो इसका जो फ्यूल कंजप्शन है वो क्या है?
हम्म हम्म। सर इसका फ्यूल कंजप्शन का ऐसा है कि फ्यूल कंजप्शन ये एक घंटे में लगभग 900 एम एल से एक लीटर इसका फ्यूल का कंजप्शन है। वर्किंग पे ये है कि आप कौन सी चीज़ की वो वर्किंग कर रहे हैं, जैसे गुड़ाई का काम अगर कर रहे हो तो हो सकता है एक लीटर से थोड़ा ज़्यादा आ जाए।
थोड़ा ज़्यादा आ जाए
हाँ, बाकी वर्किंग पे डिपेंड है। अब जैसे ट्रॉली में अगर इसको चला रहे हैं, कोई पीछे ट्रॉली आपने बनवा ली है और जुगाड़ ट्रॉली में आप इसको टायरों के साथ में चला रहे हो तो ये आपका एक लीटर से कम आउटपुट में भी काम करेगा।
जी। अगर काम की हम बात करें, अगर मान लिया हम कोई गुड़ाई कर रहे हैं इससे या हम जुताई कर रहे हैं, तो मतलब एक घंटे में ये कितना काम निकालेगा?
सर एक घंटे में वैसे आदमी पे डिपेंड करता है किस तरीके से वो काम में इसको ले रहा है, किस तरीके की फसल है और कितना वो ऑपरेट करना जानता है। आजकल यंत्र किसी ने खरीद लिया और वो फिर धीरे धीरे उसका हाथ सेट होता है, कुछ भी हो, ट्रैक्टर हो, जैसे अपन ट्रैक्टर ले आए सीखने में टाइम तो वो हाँ चढ़ा के उतनी बिल्कुल उसी तरीके से।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ मेरे ट्रैक्टर ही है तो हम जुते हुए में चढ़ा के चला रहे हैं तो उतना ही वो कम चलाएगा, अगर बिल्कुल मिला के सही चला रहे हैं तो वो वो ही वो ही है।
तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये जो आउटपुट है इसका बहुत ज़्यादा है। एक घंटे में आप दो तीन बीघा तक की इसकी निराई गुड़ाई है वो कर सकते हो। और फिर ये भी डिपेंड करता है कि आपने, बहुत सारे लोग हैं जो पौधे डिस्टेंस पे, अच्छी डिस्टेंस पे लगाते हैं, गैप अच्छा होता है तो निराई गुड़ाई उनके फसलों के बीच में इसको घुमाने में आसानी रहती है। और बहुत ऐसे नज़दीक लगा देते हैं जिनको अंदर में से लेने में से टाइम लगता है, क्योंकि पौधों को भी आपको बचाना है।
तो सर आप एक सवाल मेरे दिमाग में अभी अभी आया कि ये कितना एरिया लेके जो है चलता है जुताई करते हुए, गुड़ाई करते हुए जो चलेगा?
हम्म हम्म। ये लगभग सर ये इसमें अभी ये जो टायर लगे हुए हैं, ये टायर आपको फील्ड तक ले जाने के लिए, जैसे आप अपने घर पे आपने इसको खड़ा कर रखा, आप इसको खेत से और घर के जो बीच में गैप है उसमें अगर आपकी मिट्टी नहीं है, आप गुड़ाई वाला यंत्र लगा के नहीं चला सकते, तो टायरों पे इसको ले जाओ आप, आपके खेत में ले जाने के लिए है ये टायर।
जी ठीक ठीक।
आप निकाल के इसके अंदर ब्लेड लगेंगे, वो अभी ब्लेड हम लगा के और आपको वर्किंग वीडियो इसका दिखाएंगे कि किस तरीके से ये काम करता है। लगभग ये चार फीट की ब्लेड लगने के बाद में चार से पाँच फीट की जो है चौड़ाई लेके ये काम करेगा, जुताई का काम करेगा।
चौड़ाई और जुताई जो करते हुए चलेगा।
हाँ
तो पूनिया जी आपने इसकी इतनी सारी खासियत और इतनी विशेषताएं तो बताई, लेकिन थोड़ा सा अब एक बात आती है कि जो किसान का पैसा है बड़े मेहनत का पैसा है, बड़े सोच समझ के खर्च करना होता है उनके लिए, तो ये आपने रेट जो रखे हैं उसके, वो कितने रखे हैं?
सर जिस कंपनी का मैंने आपको बताया है, जिस कंपनी का प्रोडक्ट मैंने आपको दिखाया है, पहली बात स्टील कंपनी का ये बड़ा नाम है, जर्मनी की कंपनी है।
स्थिल, बड़ा नाम, बिल्कुल।
दूसरी बात यह है कि जब अपन ऐसा प्रोडक्ट लेना जाते हैं तो जैसे दो एच पी, तीन एच पी तक के जो प्रोडक्ट लेते हैं वो किसान छोटे किसान होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये यंत्र लेने वाला किसान जो अच्छा समर्थ किसान है, बड़ा किसान है, जिसके बागवानी का अच्छा काम है या समर्थ नहीं भी है तो वो होना चाहता है और अच्छे उन्हें उसने इस फील्ड में अच्छा काम करना है।
बिल्कुल।
वो ये चाहता है कि मेरे को आउटपुट सही मिले, मेरे को मशीन सही मिले, मैं कहीं से भी लूँ।
जी।
अब बाज़ार में क्या है, दो एच पी, पाँच एच पी, सात एच पी, नौ एच पी अलग अलग कंपनियों के प्रोडक्ट हैं। फिल्ट्रेशन करना किसान के लिए इजी नहीं है कि किस कंपनी का लूँ। उसने देखा कि सात एच पी का वीडर स्टील का मैंने दिखाया, वहीं स्टील का उस स्टील के अलावा दूसरी कंपनी का वीडर उसने कहीं देख लिया, दूसरी कंपनी का देखा, कंपैरिजन करेगा, रेट में कंपैरिजन करेगा।
हम्म।
वीडियो में अपन देखते हैं तो क्वालिटी आपको दूसरी कंपनी का दिख से, फोटो से दिखने में पता चल जाता है कि क्या इसकी स्ट्रेंथ होगी, क्या इसकी क्वालिटी होगी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो कंपनी की प्राइस है, हमने इस पे स्पेशल कोई प्राइस नहीं रख रखी है। कंपनी की प्राइस पे हम सेल करते हैं, कंपनी अपनी प्राइस हमें देती है कि ये मार्केट में कस्टमर को आपको देनी है।
जी।
हमारी तरफ से हम इसको किसी ऐसी रेट में नहीं बेचते हैं। ये स्टील कंपनी छियासी हज़ार रुपये कंपनी की रेट है इस पर, जिस पे गवर्नमेंट की सब्सिडी अप्रूव्ड है। ये गवर्नमेंट की लिस्ट में है, बड़ी कंपनी है, अब सब्सिडी अप्रूव्ड है गवर्नमेंट।
जी।
हम आपको जीएसटी का पक्का बिल देते हैं किसान को, और सब्सिडी है वो गवर्नमेंट देती है।
जी।
उसके लिए किसान को अप्लाई करना पड़ता है सब्सिडी के लिए।
जी।
वो अपने एरिया में ई मित्र के थ्रू और जो डॉक्यूमेंट है वो सबमिट करवा के और उसको प्रोसेस में हाँ डाल देता है।
हाँ, वो वहाँ से कूपन लेना होता है। जी।
कागजी जो कार्रवाई है उसके लिए उसको जो डॉक्यूमेंट चाहिए, जीएसटी का बिल है, टेस्टिंग रिपोर्ट है, वो हम देते हैं।
बिल्कुल।
बाकी प्रोसेस उसका रहता है। सब्सिडी गवर्नमेंट देती है, हम नहीं देते। अगर कोई भी ऐसा आदमी कह रहा है किसी भी यंत्र के लिए, किसान से संबंधित हो, चाहे घरेलू जैसे गैस कनेक्शन जैसे पे भी अभी सब्सिडी आती है, तो कोई भी यंत्र पे अगर सब्सिडी से रिलेटेड कोई कहता है कि मैं काट के दे रहा हूँ, तो ना तो सरकार हमारी है और ना उसकी है।
कुछ कोई भी कोई भी हो,
सब्सिडी जो है सर वो गवर्नमेंट देती है, हम पूरा पैसा लेते हैं प्रोडक्ट का और सब्सिडी गवर्नमेंट देती है।
वो गवर्नमेंट देती है।
अब इसकी जैसे प्राइस छियासी हज़ार रुपये, हम कस्टमर को दो हज़ार रुपये की कंपनी की तरफ से एमआरपी है, लेकिन कस्टमर को दो हज़ार रुपये का कंपनी ने कहा है कि डिस्काउंट देना है आपको।
जी। जी।
चौरासी हज़ार रुपये में हम कस्टमर को ये देते हैं और पहुंच उसके घर तक, जहां भी उसको चाहिए, जहां का भी कस्टमर है, भारत देश में कहीं का भी है, उसके घर तक हम पहुंच करवाते हैं।
अच्छा, तो अगर हम बात करें गारंटी या वारंटी की, तो कंपनी ये चीज़ कैसे प्रोवाइड कराती है, या कोई दिक्कत आ जाए, कोई परेशानी आ जाए?
हाँ सर, पहली बात इसके क्या है कि कंपनी के जो है डीलर्स हैं, अलग अलग जगहों पे डीलर हैं।
जी।
हमने इस कंपनी के प्रोडक्ट को बेचा है और हमने इस पे वारंटी मेंशन होके कंपनी का वारंटी कार्ड जाता है। आपके लोकल एरिया में आपने मेरे यहाँ से ख़रीदा है, मान लो कोई बिहार का कस्टमर है, बिहार से नहीं खरीद गए, उसने मेरे यहाँ से ख़रीदा, उसको नहीं पता कि बिहार में कहाँ स्टील कंपनी का कोई डीलर है, उसने मेरे यहाँ से ख़रीदा, मैंने बेच दिया।
जी।
अब बेचने के बाद कस्टमर को कोई समस्या है, किसान को कोई समस्या है, तो उसका समाधान ऐसे होगा, वो हमें बताएगा। हम उसका समाधान उसको फ़ोन करेंगे, ऑडियो कॉल वीडियो कॉल पे मेरे कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव है उनको गाइड करेंगे।
जी।
वो समाधान उनका अगर उस चीज़ से निकल जाता है, टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है, किसी चीज़ को समझने की प्रॉब्लम है, वो तो उस पर हो जाएगी।
जी।
अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई है, उसको यूज़ किया उसने तो उसमें कोई ख़राबी आ गई मशीन में, तो उस स्थिति में कंपनी की हम वहाँ या तो लोकल उनको कोई डीलर है तो उसका प्रोवाइड करवाएंगे एड्रेस, या फिर हम जो भी इंजन है, इंजन से रिलेटेड प्रोडक्ट है, प्रॉब्लम है तो इंजन मंगवा लेंगे रिटर्न।
जी।
जो भी प्रॉब्लम है वो हम रिटर्न मंगवा के प्रोडक्ट को रिपेयर करवा देंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो पूरा प्रोडक्ट मंगवाना पड़ा तो पूरा भी मंगवा के कंपनी रिपेयर करवा के उसको देगी घर तक वापस।
अब अगर हम बात करें कि जैसे आपने कहा कि चौरासी हज़ार रुपये, चौरासी हज़ार रुपये में हमने दिया, लेकिन हम इसके साथ कौन सा अटैचमेंट देंगे?
हम्म। सर, कंपनी चौरासी हज़ार रुपये में इसको सेल करेगी और कर, हम लोग सेल करने के बाद कस्टमर को वारंटी से रिलेटेड सर्विसेज हम देंगे।
जी।
उसके बाद में सब्सिडी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमने बताई कि आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है।
बिल्कुल।
चालीस परसेंट गवर्नमेंट की सब्सिडी ऑल ऑल ओवर अपने इंडिया में चालीस परसेंट गवर्नमेंट सब्सिडी अप्रूव्ड है प्रोडक्ट।
जी।
आपको ये हम ब्लेड्स हैं जो इसके दोनों साइड में लगेगी, ये सिंगल साइड की ब्लेड है, दो साइड की ब्लेड हम आपको देंगे, टायर देंगे और पूरा ये सेट देंगे हम आपको।
जी।
उसके अलावा आपको अलग से कोई भी अटैचमेंट लेना है, ट्रॉली बनवानी है या और कुछ बनवाना है तो वो आपको अलग से लेने पड़ेंगे, इसके साथ में नहीं है वो कुछ भी अटैचमेंट।
अलग से लेनी पड़ेगी। जी। से कैसे कांटेक्ट करें और कैसे मंगाएं?
सर, इस प्रोडक्ट को मंगवाने के लिए आप कस्टमर भाइयों को, किसान भाइयों को हमारे कंपनी का जो नंबर है उस पर फ़ोन करना होगा। फ़ोन करके आप एड्रेस हमें नोट करवाएंगे, व्हाट्सएप पे आप हमें एड्रेस भेजेंगे, फ़ोन पे आप लिखवा सकते हैं जिनको व्हाट्सएप वगैरह यूज़ नहीं करना आता। और इसके लिए हमारी कंपनी के खाते में हम जैसे पहले से हम काम करते आ रहे हैं, आपके पास एक बार हमारा और भी इस प्रोडक्ट से रिलेटेड आप हमारे पास आए थे, हम दस हज़ार रुपये इस प्रोडक्ट के एडवांस लेते हैं, दस हज़ार रुपये, और बाकी का जो पैसा है वो जब किसान भाई के घर पे जब मशीन ये पहुंचती है उस टाइम किसान भाई को अपने घर पे जब मशीन आएगी तब देना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा।
दस हज़ार रुपये हम एडवांस लेंगे। वो इसलिए आपको पहले भी किसान भाइयों को जो Poonia agro tech के बारे में जानते हैं उनको पहले भी पता है कि वो इसलिए हम लेते हैं।
आज के दिन भारत देश में फ्रॉड खूब हो रहे हैं, लेकिन किसानों को हमें भी यही होता है, फ़ोन करते हैं कि सर हम कैसे दस हज़ार रुपये डलवा दें।
जी।
ऐसे किसान भाइयों को क्या है, अगर ऐसी ऐसी दिक्कत आ रही तो हमारे पास वीडियो कॉल करके हमारी कंपनी का काम देखें, हमारा ऑफिस देखें, प्रोडक्ट देखें, जब जाके संतुष्टि हो तो हमें वो पैसे डलवाएं। और दूसरी बात ये इसलिए है कि बहुत सारे किसान भाई ऐसे हैं जो ऑर्डर तो उत्सुकता में करवा देते हैं बिना पैसे एडवांस वाले जो है, इसलिए हमने बंद कर दिया। वो उत्सुकता में ऑर्डर रात को करवा दिया, दिन में करवा दिया, जब सात दिन बाद मशीन घर पहुंची तो उन्होंने कहा नहीं हमें नहीं चाहिए। तो उस स्थिति में ना तो हम सर ऐसे हैं कि हमारे जो कोरियर है, ट्रांसपोर्ट सुविधाएं वो हमारी खुद की हैं कि हमने भेजा है एक आदमी को लेके वो चला गया और उसको चला के दिखा के आ जाएगा, या उससे नहीं लिया तो ले, वापस लेके आ जाएगा।
हम्म।
जाने का आने का खर्चा लगता है।
जी। तो पूनिया जी, आपने अपने इस स्टील कंपनी के इस यंत्र के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी, वो जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और।
तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone Farming Leader.